हेलो फ्रेंस स्वागत है आप सभी का हमारी यूट्यूब चैनल डिजाइन एलवी पे फ्रेंस आज हम बनाएंगे ब्लाउस के बेक डिजाइन तो पहले लेंध का निसान लागाएंगे लेंध लेंगे सारे 14 इंच शोल्डा लेंगे 6 इंच आर्मून लेंगे 6 इंच ब्लाउ को हम बराबर में इस तरह से मिला देंगे और इस पर हम बोटनेक का सेब दे देंगे और इसी निसान से और एक निसान लागाएंगे हम सारे आठ इंच पे इस तरह से इस तरह से सारे आठ इंच पे निसान को लागाएंगे और नीचे से विर्थ हम 4 इंच रखेंगे जितना तो यहाँ पर देखिए मैंने मार्क कर लिया है अब हम लेंगे पेपर पेस्टिंग पेपर पेस्टिंग को डबल फोल्ड करके लेना है और नीचे के तरफ और उपर के तरफ अच्छे से फोल्ड करते हुए कट लगा लेंगे चोटा सा और पेपर पेस्टिंग को ब्राबर मे तो यहां पर देखिए हमने मार्क कर लिया है अब इसे मार्क को मैंने दूसरे तरह भी बना लिया है अब इसे कट करेंगे तो साइट से 1 इंच एक्स्ट्रा लेते हुए कट कर लेंगे इस तरह से और अब हम एक अलग सा अस्तर वाले कपड़े को लेंगे और पेपर पिस्टिंग को अस्तर वाले कपड़े को पर अच्छे से रखते हुए इसे प्रेस करके चिपका लेंगे तो मैंने देखे प्रेस करके इसे चिपका लिया है अब साइट से हाफ इंच एक्ष्ट्रा कपड़े को रखते हुए बाकी सारे पार्ट को कट कर लेंगे और अब चाड़ों तरब छोटों छोटा कर्ट्स लगा लेंगे ताकि इसको हम अच्छे से फोल्ड करके सिलाई कर सके तो कट्स मैंने लगा लिया है अब इसे इस तरह से फोल्ड करते हुए हम इसे सिलाई करके जॉइंट कर लेंगे तो पैपर पेस्टिंग वाले नेक पार्ट को हमने सिलाई करके इसे फनिसिंग कर दिया है अगर हम इसे साइट करते हैं अब हम लेंगे बेक पार्ट तो बेक पार्ट को जो मैं फेब्रिक है उसकी रॉंग साइट हम उपर के तरफ करते हुए रखेंगे इस तरह से उल्टी तरफ हम बेक पार करते हुए रखेंगे और उ दोनों कपड़े को मैंने जॉइंट कर लिया है अब साइट से जो एक्स्ट्रा फेब्रिक है इसे कट करके निकाल देंगे और इसी तरह से चारो तरप एक्स्ट्रा फेब्रिक को भी कट कर लेना है तो मैंने चारो तरप एक्स्ट्रा फेब्रिक को कट कर लिया है अब बेक पा देखें और पर चोटा सो आप और चिываем के छोटा सा होद की किसा इस नेग वाले पार्ठ को वह को थी चोट से एक वाली कें से क्वेस, फूर्डी को नेग नेंग क बरसें मिलते हुए रोखेंगे तो आप चाहे तो ने कवाले पार्ट में थान दूरित सिंब्सक्राइट ताकि अच्छे से दोनों पार्ट जॉइंट हो जाए, स्लाई करने में दिक्कत ना आए अब देखिए जो निसान हमारा डिजाइन के दिख रहा है, उस पे हम एज़र्टी स्लाई करेंगे बिल्कुल निसान को उपर ही हमें स्लाई करना है पूरे डिजाइन पे तो देखिए नेक पर हमेंने स्लाई कर लिया है, अब सेंटर का एक्स्ट्रा पार्ट को कट करके निकालेंगे तो एक पर का मार्जन या फिर हाप इंच का मार्जन हम रखते हुए बागी सारे पार्ट को कट करके निकाल देंगे याद रहें शिलाइए ना कटे तो center पर हमें अहीँ हमें cut करना है तो कुछ इस तरह से देखिए center पर द्यान से हमें cut करना है शिलाइए ना कटे तो मैंने center का extra part को cut करके निकाल दिया है, अब पूरे design पर हम छोटे-छोटे cuts लगा लेंगे चारो तरफ मैंने चकट से लगा लिया है अब इससे दूसरे तरफ पलट लेना है इस तरह से कॉर्णर को अच्छे से किसी नोखिली चीज से बाहर को निकाल लेना है अच्छे से तो इस तरह से देखिए मैंने अच्छे से इसे पलट लिया है फिनिसिंग के साथ और उपर से अब हम एक टॉप स्टिच लगाएंगे तो इस तरह से देखिए कॉर्णर पर हम एक टॉप स्टिच लगा लेंगे पूरे नेक डिसाइन पे पूरे पार्ट में मैंने सिलाई कर दिया है नेक वाले पार्ट पे अब हम इस पर टक्स की स्टिचिंग करेंगे तो सेंटर से ब्राबर में फोल्ड करते हुए टक्स की स्टिचिंग करेंगे तो इस तरह से देखिए सेंटर से ब्राबर में हम इसे फोल्ड करेंगे और फिर तक्स की stitching कर लेंगे, टक्स की लेंद 4.5 इंच रखनी है, इसी तरह से हम दूसरे तरफ भी टक्स को लगा लेंगे तो देखिए दोनों तरफ मैंने टक्स को लगा लिया है, अब नीचे के और हम कमर पट्टी लगाएंगे 1.5 इंच चौरी कमर पट्टी लेनी है, उपर की और कमर पट्टी को रखते हुए, 1.5 इंच का मार्जन लेते हुए कमर पट्टी को जॉइंट कर लेंगे और अब कमर पट्टी को इस तरफ पलटते हुए, कमर पट्टी को उपर से और एक सिलाई करनी है कमर पट्टी को ऊपर से मैंने सिलाई लगा दिया है अब कमर पट्टी को दूसरे तरफ पलटते हुए इस पर तुर्पाई कर लेंगे तो देखिए कमर पट्टी लग चुकी है अब ये बेक पार्ट बन चुकी है तो इसे हम साइड करते हैं अब डिजाइन के लिए हम कुछ पट्टी लेंगे उससे हम डिजाइन बनाने वाले हैं तो कॉंटरस कलर में मैंने यहाँ पर पट्टी लिया है पट्टी का विर्थ यह पर थिरी इंच है तीन इंच और लेंथ आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं लेंथ हमें ज्यादा ही लेना है और साइट से देखिए फोल्ड करते हुए हम एक पेड का मार्जन रखते हुए इसे सिलाई कर लेंगे इस तरह से और अब इसे हम सिधा कर लेंगे पीन की मद लेना है इस तरह से फोल्ड करते हुए अच्छे से आपसे प्रेस कर देना है तो देखिए हमने इसे रेदी कर लिए है किसे हम कट करेंगे तो तो देखिए मैंने कट लगा दिया है अब इससे हम डिजाइन बनाएंगे तो बेक वाले पार्ट को हमें ले लेना है बेक वाले पार्ट को अच्छे से फैलाते हुए रखेंगे और जो हमने नीचे का तरब हार्ड वाला डिजाइन बनाया है उस पे हम इस डिजाइन को लगा इस वाले कॉर्णर पर देखिए हमें किस तरह से लगाना है ओपर को रखते हुए हम इस डिजाइन को इस तरह से रखेंगे बाद में हम एक्स्ट्रा डिजाइन को कट कर लेंगे जो एक्स्ट्रा कपड़ा रहेगा उसे हम कट कर लेंगे और इसी तरह से अब देखिए चारों तरफ हम डिजाइन को बना लेंगे, तो देखिए सारे डिजाइन को मैंने जॉइंट कर लिया है, अब जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इससे कट कर लेंगे इस तरह से, और इससे अब हम डिजाइन बनाएंगे, तो पहले हम इसके लेस लगाएंगे, तो इस तरह से देखिए, कॉर्नर पे अच्छे से फोर्ड करते हुए लेस को लगाना है और इसी तरह से हम पूरे नेक डिजाइन पे लेस को लगा लेंगे तो देखिए पूरे नेक डिजाइन पे मैंने लेस को लगा दिया है अब जो पट्टी मैंने जॉइंट किया है इस पे हम डिजाइन बनाएंगे तो हमें लेना है मोती और हैंड डिजाइन को बनाएंगे तो देखिए सेंटर से पहले हम सिलाई को इस तरह से करेंगे सुवी को नीचे से हम बाहर को और निकालेंगे और डिजाइन को देखिए दोनों तरफ हम पट्टी के इस तरह से धागे को घुमाते हुए मोती को अटेज करेंगे तो देखिए डिजाइन को किस तरह से बनाना है आप एक दो बार विडियो को रिपीट करते हुए देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा इस डिजाइन को किस तरह से बनाना है तो देखिए मैंने तीन डिजाइन बना लिया है इसी तरह से सारे डिजाइन को बना लेंगे तो यहाँ पर देखिए सारे डिजाइन को मैंने बना लिया है और उपर के तरफ देखिए मैंने लटकन भी बलगा दिया है तो friends आज का यह blouse design बनके complete है आज का यह blouse आपको कैसा लगा मुझे comment में जरूर बताईएगा वीडियो पसंद आई हो तो like और share जरूर से कीजेगा और channel पर पहली बार आए हैं तो channel को subscribe भी कीजेगा मिलेंगे next blouse design के साथ तब तक लिए thank you